Hello parents, welcome back to my channel gharkaclassroom। तो आप लोग सब कैसे हैं? I hope बच्चे पढ़ रहे हैं, खेल रहे हैं और अपनी पढ़ाई भी इंजॉय कर रहे हैं। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Addition के बारे में। Addition यानी add प्लस जो भी आप कहें, जमा, हिंदी इंग्लिश दोनों में बच्चे को बताएं। जब हम किसी एक से ज़्यादा चीज़ों को आपस में जोड़ते हैं तो उसे Addition कहते हैं। यानी जब एक से ज़्यादा चीज़ें हम काउंट करते हैं, एक से ज़्यादा चीज़ें हैं, यहाँ पर कोई एक चीज़ रखी है, यहाँ दो चीज़ें रखी है, और हम जब इन दोनों को आपस में जॉइंट जोड़ देते हैं यानी इकट्ठा कर देते हैं एक जगह आपस में, तो उसे हम Addition कहते हैं, जोड़ कहते हैं।
अब देखिए बच्चों को किस तरह से समझाया जाए। देखिए इधर भी दो टॉफ़ीज़ मैंने बनाई है और इस तरफ भी बनाई है, तो आपको बच्चों से कहना है कि बेटा दो टॉफ़ीज़ ये आपकी हैं और दो टॉफ़ीज़ मेरी हैं। ओके, तो अब आपके पास ये बाकी जो मेरे पास थी और आपकी थी वो सारी कलेक्ट हो गई हैं आपके पास। ओके, अब आप काउंट कीजिए कि टोटल टॉफ़ीज़ कितनी है आपके पास। तो आप किस तरह से काउंट करेंगे, या तो आप उसमें नंबर डाल लीजिए, आप भूल ना सके इस वजह से नंबर डालिए वन टू थ्री एंड फोर। तो आपने काउंट किया वन टू थ्री फोर, total हमारे पास कितनी टॉफ़ीज़ है, चार, फोर टॉफ़ीज़। ओके, इस तरह से आप पहले बच्चे को थोड़ा आसानी से समझाइए ताकि उस, उनको पता चले कि आप क्या समझा रहे हैं, आप किस तरह से add कर रहे हैं चीज़ों को। तो इस तरह से एक बॉक्स बना कर दीजिए और फिर फोर लिख दीजिए उसमें जो आंसर आया है हमारा, है ना, जोड़ करके या add करके। तो पहले pictures के माध्यम से आप बच्चों को बताइए, बाद में आप डिज-, जो डिजिट होती हैं, one digit जो नंबर कहते हैं, उनकी तरीके से समझाइए। अब थोड़ा बुक से समझ लेते हैं। अभी स्टार्टिंग से हम बच्चों को नंबर्स के साथ नहीं कराए जा, जाते हैं Addition, तो पहले pictures के, अभी देखिए बुक में बच्चों को pictures के माध्यम से समझाने की कोशिश की गई है कि एक तरफ दो गाय हैं, दो काव हैं और एक तरफ एक ही है, ठीक है, और उस तरफ दूसरी तरफ दो, दोनों की तीनों गाय एक साथ खड़ी हैं। यानी हमें काउंट कराना है बच्चे से, सिर्फ ये काउंट कराना है कि ये टोटल कितना हो गया जब
जब एक साथ हमने इनको गिना।
इसी तरह से देखिए यहाँ तीन बच्चे खेल रहे हैं और यहाँ इस तरफ उसी के पास दो बच्चे खेल रहे हैं। अगर ये दो बच्चे भी उन तीनों बच्चों के साथ मिलकर खेलेंगे, आपसे, आपको बच्चों से पूछना है, आप बच्चे से ही पूछिए, उसी से काउंट कराइए कि अगर ये सारे बच्चे एक साथ खेलने लगे तो ये काउंट करने में कितने होंगे। तो वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। आप, अ, फिंगर पॉइंट से बता सकते हैं, पेंसिल, पेंसिल लगाकर बताइए, तो आप उनके साथ ही काउंट करें। ओके, तो इस तरह से, अ, बच्चों को समझाएं।
नेक्स्ट है फ्लावर पॉट। फ्लावर पॉट में कुछ फ्लावर्स हैं, हम पहले उन्हें काउंट कर लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, और इधर उनके है, दूसरे हाथ में है एक दो, यानी वन टू टू फ्लावर्स। अगर ये अपने फ्लावर्स भी इस फ्लावर पॉट में रख देते हैं तो हमारे पास कितने फ्लावर्स होंगे? ओके, वही हमें काउंट करने हैं। आप बच्चे से काउंट कराइए कि फ्लावर पॉट में कितने फ्लावर्स हो जाएंगे जब वो फ्लावर भी इसमें आ जाएंगे।
काउंट करते हैं पहले वन टू थ्री, तो ये तो आपके पास three grapes of bunch of grapes है, है ना, तीन तीन गुच्छे हैं अंगूर के। और मेरे पास कितने ग्रेप्स हैं? मैं बड़ी हूँ तो मेरे पास वन टू थ्री फोर, मेरे पास तो फोर हैं, यानी मेरे पास आपसे ज़्यादा हैं, लेकिन आपके पास तो कम है। चलो क्यों ना मैं आपको सारे ग्रेप्स दे दूँ, तो मैं आपको और अपने दोनों को मिला के आपके ग्रेप्स हो जाते हैं वो, तो उनको दे देती हूँ। तो आपके पास टोटल ग्रेप्स कितने हुए, यानी कि कितने हुए आपके पास? आपके पास तो बहुत सारे कलेक्ट हो गए ना। अब अब आप जोड़कर बताइए कि मुझे कितने कितने ग्रेप्स हुए आपके पास, तो हम सारे एक साथ जोड़ेंगे, one two three four five six seven. हमारे पास कितने ग्रेप्स हो गए टोटल? सेवन। यस, अगर मेरे पास फोर एप्पल है, वन टू थ्री फोर, ये तो मेरे एप्पल हैं, और आपके एप्पल कितने हैं? वन टू थ्री फोर, ये आपके एप्पल हैं। अगर मैं भी अपने एप्पल आपको दे दूं तो आपके पास कितने एप्पल हो जाएंगे? ये सारे एप्पल आपके हो जाएंगे, ये भी आपके और ये भी आपके, तो सारे एप्पल आपके कितने हो गए total? One two three four five six seven eight, eight apple. कितने एप्पल? एट एप्पल। इसी तरह
तो अब हम आ जाते हैं अपने Addition पर, यानी कि one digit Addition पर। <clears throat> तो किस तरह से करेंगे वो? देखिए, सबसे आसान और सबसे पुराना तरीका जो आज तक बच्चे करते आए हैं, वो सब मुझे लगता है वो सबसे आसान तरीका वही है। तो आप क्या कीजिए, आपके पास नंबर फोर है तो आप फोर लाइन खींचेंगे। लाइन खींचने वाला, लाइन वाला पैटर्न जो है सबसे ज़्यादा आसान रहता है बच्चों को समझने में, खासकर Addition और सब्ट्रैक्शन में। स्टार्टिंग का जब स्टार्टिंग में जब इंट्रोड्यूस कराया जाता है तो ये सबसे ही आसान तरीका मुझे लगता है जो बच्चे आसानी से सीख जाते हैं। और उनको पैटर्न ये है कि देखिए, जो भी डिजिट लिखी है, जो भी डिजिट लिखी है उसके साथ आपको लाइन का नंबर बोलना है। जैसे आपने फोर, फोर है यहाँ पे, अब देखिए नेक्स्ट मैं बताती हूँ, ये फाइव लिखा है तो आपको बच्चे के साथ बोल कर कराना है, वन टू थ्री फोर फाइव। इस तरह मैंने बोल बोल कर लाइनें खींची है, इसी तरह बच्चे को खींचनी है वन, तो हम उसकी वन लाइन खींचेंगे। ओके, तो इसी तरह से आपको टोटल काउंट करना है। ये जो बच्चा आपने लाइन खींची है, जो लाइन ड्रॉ की है, उन्हें आप सारी की सारी लाइन्स को काउंट कीजिए और जो आपकी काउंटिंग जहाँ पर पूरी होती है वो ही डिजिट आपको बॉक्स में लिखनी है। आप क्लियरली इस तरह से बच्चे को समझाइए।
यही सवाल आप इस तरह से भी कर सकते हैं, उन्हें साथ में बता दीजिए। अभी बता देंगे तो ये है कि दोनों पैटर्न क्लियर हो जाएंगे साथ में कि ये भी सेम ही तरीका है, सिर्फ मार्क ये ध्यान रखना है कि प्लस का साइन है, इसे ध्यान रखना है जहां भी इस तरह से हो सवाल, इस तरह से हो, प्लस ही करना है। यहाँ भी आपको one two three four one two ये लगाने हैं, one two three four five six, कितना हुआ सिक्स। इसी तरह से यहाँ लगाएंगे one two three four five and one, and सबको मिलाकर हम लोग प्लस करेंगे, काउंट करेंगे। तो किस तरह से करेंगे, one two three four five six, हमारा आ गया सिक्स। तो इसी तरह से आप बच्चे को कॉन्सेप्ट क्लियर करा सकते हैं। और ये जो सवाल है सिर्फ वन डिजिट वाले ही दें, ओनली स्टार्टिंग में आप pictures के pictures के साथ जब आप Addition उनको समझ आ जाए तो इस तरह से आप Addition करा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि स्टार्टिंग में सिर्फ छोटे ही डिजिट दीजिए और ध्यान और वन डिजिट वाले, ओनली वन डिजिट सवाल ही आप पहले कराइए, उसके बाद आप करा सकती हैं। जब तक बच्चे को कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो जाता तब तक आप सिर्फ और सिर्फ वन डिजिट ही कराइए। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और इसी तरह मेरे चैनल को प्यार देना। Thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी ही।